Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो स्टार्ट कर रहे हैं CBSE sample paper number two जो कि एलएन इंस्टीट्यूट ने यहाँ पर लॉन्च किया है। थ्री मार्क्स का science का सैंपल पेपर आप लोगों ने बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट करी है सैंपल पेपर्स की, तो आइए उसी कड़ी में हम sample paper number two start कर रहे हैं। अगला पेपर है, वैसे ऑल टोटल देखा जाए तो हमारा फोर्थ पेपर होगा। इसके पहले हमने थ्री पेपर्स लगा चुके हैं। देखिए चलिए क्वेश्चन आपके पास में है कि ये क्वेश्चन पढ़िए। देखिए क्वेश्चन दिया गया है कि calcium oxide react vigorously with water. यहाँ पे कह रहा है कि जो कैल्शियम ऑक्साइड है वो आपका वाटर के साथ बहुत ही वाइग्रस रिएक्ट करता है, बहुत ही तेजी से रिएक्ट करता है। आइडेंटिफाई द इनकरेक्ट स्टेटमेंट, आपको बताना है कि इसमें से इनकरेक्ट स्टेटमेंट क्या है। तो जब भी कैल्शियम ऑक्साइड जो होता है वाटर के साथ रिएक्ट करता है तो देखिए क्या प्रोड्यूस होता है। कैल्शियम ऑक्साइड क्या है, खुद में क्विक लाइम है, और क्विक लाइम जब वाटर के साथ प्रोड्यूस हो रिएक्ट करता है तो ये प्रोड्यूस आपको करता है C A O H whole twice, मतलब ये स्लैक्ड लाइम प्रोड्यूस करता है। ओके, ये कौन सा लाइम है, ये स्लैक्ड लाइम है। तो कह रहा है it is an endothermic reaction. तो यहां पर कह रहा है कि कौन सी रिएक्शन है ये, तो C A O plus H two O, ये जो रिएक्शन है एंडोथर्मिक है। यस, ये एंडोथर्मिक रिएक्शन है। ओके, क्योंकि ये हीट लेती है। देन इसके बाद में slaked lime is produce, true, ये भी सही है। ओके, ट्रू, ये भी सही है। आ, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, एंडोथर्मिक मतलब एनर्जी का लेना होता है, बट इसमें एनर्जी रिलीज होती है ना। हाँ, तो ये एंडोथर्मिक तो नहीं हुई, ये एक्सोथर्मिक होनी थी। तो मतलब ये स्टेटमेंट जो है इसका इनकरेक्ट है। ये पहला वाला स्टेटमेंट क्या है इसका इनकरेक्ट है, सॉरी ये जो स्टेटमेंट है इनकरेक्ट है। ये सही में क्विक लाइम इज प्रोड्यूस्ड, बिल्कुल गलत। अरे भाई स्लैक लाइम बनेगा तो क्विक लाइम कैसे बनेगा। It is an exothermic, exactly ये भी सही है। इट इज एन कॉम्बिनेशन, तो दो मिल करके एक बना रहे हैं, सो ये कैसी रिएक्शन है, कॉम्बिनेशन है। तो मतलब दो स्टेटमेंट यहां पर गलत दिए हुए हैं। पहली चीज ये स्टेटमेंट गलत है कि इट इज एन एंडोथर्मिक, तो ये एंडोथर्मिक नहीं होती है, इसमें हाथ भी टच किया गया। ये एक्टिविटी आपकी बुक में भी है कि जब ये रिएक्शन होती है कैल्शियम ऑक्साइड की, तो यहाँ पर ये जो होता है हाथ गर्म हो जाता है। ओके, ये बीकर जो होता है गर्म हो जाता है। तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा, कौन कौन से फॉल्स हैं, फर्स्ट फॉल्स है और थर्ड फॉल्स है। तो करेक्ट आंसर इसका क्या, फर्स्ट नहीं होगा, है ना, first and third. Option number three में फर्स्ट भी है थर्ड भी है, ये वाला गलती से लग गया था, तो करेक्ट आंसर इसका क्या, फर्स्ट एंड थर्ड। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number two, identify the reducing agent in the reaction one and two. उसमें कह रहा है कि रिड्यूसिंग एजेंट क्या है, रिड्यूस करने वाला। देखिए रिडक्शन हुआ ये नहीं पूछ रहा है, जो जिसने जो है रिड्यूसिंग एजेंट, जिसने रिड्यूस किया हो, ये समझना है आपको, ठीक ना। तो देखिए पहली रिएक्शन में और दूसरी रिएक्शन में आपको वो देखना है कि रिड्यूसिंग एजेंट कौन है। तो रिड्यूसिंग एजेंट मतलब जो रिड्यूस कर दे, रिड्यूसिंग एजेंट मतलब जो रिड्यूस कर दे। रिडक्शन मतलब ऑक्सीजन का निकलना, मतलब जो ऑक्सीजन को निकाल ले, जो ऑक्सीजन को निकाल ले। तो देखिए देखिए यहाँ पर देखिए दूसरी वाली रिएक्शन में क्लियर पता है कि H2 जो है वो सामने वाले का ऑक्सीजन खींच रहा है, मतलब खुद को ऑक्सीडाइज कर रहा है, तो सामने वाले को रिड्यूस करेगा, मतलब सेकेंड रिएक्शन में H2 जो है वो रिड्यूसिंग एजेंट है। मतलब या तो ऑप्शन ये वाला होगा या तो ये होगा, ये हो नहीं सकता और ये हो नहीं सकता। तो रिड्यूसिंग एजेंट आपके पास आइदर H2 इसमें है या इसमें है। अब देखिए यहाँ पे कौन रिड्यूस कर रहा है, MnO2 है और 4HCl है। ओके, MnO2 है और 4HCl है। देखना है कि कौन जो है यहाँ पर, कौन जो है सामने वाले को रिड्यूस करेगा। जो खुद ऑक्सीडाइज हो जाता है वो सामने वाले को रिड्यूस करता है, जो खुद ऑक्सीडाइज हो जाता है वो सामने वाले को क्या करता है, रिड्यूस करता है। ठीक है, ओके, तो पहचानिए यहाँ पे कौन सा आपके पास में रिड्यूस करेगा। तो देखिए यहाँ पे जो HCl है, ये जो HCl है वो इसके ऑक्सीजन को छीन रहा है एक तरीके से। ओके, HCl जो है वो इसके ऑक्सीजन को छीन रहा है, तो बड़े आराम से समझ में आ रहा है कि ये सामने वाले को क्या कर रहा है, MnO2 को क्या कर रहा है, रिड्यूस कर रहा है। तो HCl यहाँ पर क्या हो गया, ऑक्सीडाइजिंग, सॉरी रिड्यूसिंग एजेंट हो गया, क्योंकि ये इससे खुद ऑक्सीजन ले रहा है, मतलब सामने वाले को रिड्यूस कर रहा है। तो रिड्यूसिंग एजेंट यहाँ पे क्या होगा, HCl हो जाएगा और H2 हो जाएगा। तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर 2। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है कि the safest method to detect hydrogen gas would be, तो आपको सेफेस्ट मेथड बताना है कि सबसे बढ़िया अच्छा मेथड कौन सा होगा। तो इन चारों डायग्रामों को ऑब्जर्व कीजिए और इन चार डायग्राम को देख करके बताइए कि सेफेस्ट मेथड कौन सा है। यस, एक बार देखिए, तो सब में zinc and dilute H two S O four. देखिए यहाँ पे क्या बर्निंग स्प्लिंटर के किनारे लिया जा रहा है, तो ये तो बात हुई नहीं, इसमें तो बर्निंग स्प्लिंटर के अंदर डाल दिया गया है, ये भी बात नहीं हुई। अब देखिए यहाँ पर क्या है, यहाँ पर देखो क्या किया गया है कि डायरेक्टली दो, इन दोनों डायग्राम में फर्क देखो, क्योंकि जो आंसर है इन दोनों में ही है। इसमें यहाँ पर क्या किया गया, सेफ, क्योंकि हाइड्रोजन गैस जो होती है ना वो पॉप साउंड के साथ और मतलब थोड़ा सा ब्लास्ट टाइप का हुआ करती है, तो आपको अपनी सेफ्टी भी ध्यान में रखना है। तो इस तरीके से यहाँ पे बात की गई है। तो देखो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर भी एक डिलीवरी ट्यूब डली हुई है, बट ये डायरेक्टली यहाँ पे निकल रही है, उसके ऊपर यहाँ पर कांटेक्ट में ले आया गया है। ओके, और यहाँ पर एक कॉर्क लगा हुआ है, कॉर्क के ऊपर जो है ये लाया गया है। तो I think यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थ्री का ऑप्शन नंबर फोर होना चाहिए। और चलिए चेक करते हैं इसका ऑप्शन कौन सा है। तो फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, थर्ड का ऑप्शन नंबर फोर, तो बिल्कुल सही है। यहाँ पर जो आंसर है क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर नंबर फोर ही सही है, है ना। और हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर थ्री ही किया था, इसका आंसर नंबर फोर करेक्ट है। चलिए अगला देखते हैं।
The diagram given below shows the electronic arrangement of the valence electron of a molecule compound XY3. Which of the following pair of elements could be X and Y? तो आपको X and Y के बारे में बताना है कि X और Y क्या हो सकते हैं। देखिए तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन देखिए X के पास कितने हैं, ये एक है, ये दो है, ये तीन है, ये चार है और ये पांच है, मतलब टोटल पांच वैलेंस इलेक्ट्रॉन है। तो पांच वैलेंस इलेक्ट्रॉन किसमें हुआ करते हैं, सोचिए पांच वैलेंस इलेक्ट्रॉन जो हुआ करते हैं किसमें होते हैं। और इसके बाद में देखिए यहाँ पर क्या है, तीन जुड़े हुए हैं यहाँ पे, एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो सात वैलेंस इलेक्ट्रॉन इसमें जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो मतलब यहां पर कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन हैं, एक दो तीन चार पांच, ओके, पांच जुड़े हुए हैं। तो पांच वैलेंस इलेक्ट्रॉन किसमें हुआ करते हैं, देखिए पांच वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं नाइट्रोजन में होते हैं, फास्फोरस में होते हैं, ओके, नाइट्रोजन में होते हैं, फास्फोरस में होते हैं। देखिए और आर्गन में तो होते नहीं है, सल्फर में भी होते नहीं है, या तो नाइट्रोजन हो सकता है या फास्फोरस हो सकता है, ओके। अब ये देखिए यहाँ पर कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, one two three four five six seven, तो सेवन में आपके पास में एक नियॉन हो नहीं सकता, हाइड्रोजन हो नहीं सकता, ऑक्सीजन हो नहीं सकता, केवल आपके पास क्या है, फ्लोरीन है, केवल आपके पास में क्या है, फ्लोरीन है। तो अब आपको बेस्ट कॉम्बिनेशन बताना है कि कौन सा इसमें कंबाइन होगा, ठीक है, कौन सा इसके साथ कंबाइन हो, सोचिए एक बार, बताइए बेस्ट ऑप्शन कौन सा है। <clears throat> ओके, तो देखिए इसका जो करेक्ट ऑप्शन बनेगा आपका ये बनेगा, ये फ्लोरीन, मतलब एक फास्फोरस बनेगा सेंटर पे और दूसरे तीन फ्लोरीन लगेंगे, मतलब कंपाउंड बन जाएगा P F three, okay, phosphorus trifluoride, okay, phosphorus trifluoride. देखिए तो यहां पर जो है since the number of valence electron in X is five and, uh, it is a phosphorus and the number of valence electron in Y is seven, तो Y में कितने हैं, सेवन है, तो दिए गए ऑप्शंस में अपने पास में क्या हो जाएगा, आ, ये आंसर जो हो जाएगा अपने पास में फास्फोरस एंड फ्लोरीन हो जाएगा, ठीक है ना। देखिए नाइट्रोजन पॉसिबल था, नाइट्रोजन तो था वो पॉसिबल हो सकता था, बट नाइट्रोजन के साथ ऐसा कोई कंपाउंड नहीं बनता है, नहीं तो आप कहोगे कि सर नाइट्रोजन के भी आउटर मोस्ट ऑर्बिटल में पांच इलेक्ट्रॉन हुआ करते हैं, बात बिल्कुल सही है, बट जो कंपाउंड बनने की बात यहाँ पर बोली गई है तो जो कंपाउंड बनेगा आपका वो बनेगा फास्फोरस के साथ ही, ओके। तो थोड़ा सा लर्निंग टाइप का क्वेश्चन है, आंसर देख लेते हैं इसका क्या है। Correct answer is option number three, बिल्कुल सही है, तो ऑप्शन नंबर थ्री हमारा भी आया हुआ है, okay. Since the number of valence electron X in five so it is phosphorus and the number of electron Y in seven so it is fluorine, बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर के बाद क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। Which of the following metal will melt if you keep them in your palm, इसमें से कौन सा मेटल है जिसको आप रखोगे अपनी हथेली पर तो ये मेल्ट हो जाएगा, ओके। तो मेल्ट होने के लिए एक तो चीज जान लो बच्चों, सीजियम जो होता है वो नॉर्मल कंडीशन पे मेल्ट हो जाता है, ओके, सीजियम।
मैग्नीशियम तो छोड़ो, मेल्ट हो ही नहीं सकता कभी। मरकरी तो ऑलरेडी मेल्टिंग स्टेट में आता है, वो कभी सॉलिड ही नहीं होता, तो उसको छोड़ दो, वो क्या मेल्ट होगा। तो आपके पास दो ही ऑप्शन बचे, एक सीजियम और एक गैलियम। तो करेक्ट आंसर इसका फिफ्थ का मेरे ख्याल से थ्री एंड फोर। तो थ्री एंड फोर देखिए किसमें है, थर्ड में है। तो फिफ्थ का आंसर नंबर जो होगा फिर थर्ड हो जाएगा, बिकॉज जो गैलियम होता है और सीजियम होता है इनका मेल्टिंग पॉइंट बहुत लो होता है। तो आप इसमें लिख लो लो मेल्टिंग पॉइंट, इनका जो मेल्टिंग पॉइंट होता है ना बहुत लो हुआ करता है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। एक student add vinegar three test tube, four test tube, two test tube, one two three four and then introduce a burning matchstick तो mouth of the test tube, ठीक है ना। The matchstick will be extinguish in the test tube. कह रहा मैचस्टिक जल जाएगी, किसमें जल जाएगी? देखिए एसिड आपने लिया है, विनेगर क्या है, एसिड है, और एसिड प्लस कार्बोनेट कह लो या बाई कार्बोनेट कह लो, दोनों में क्या प्रोड्यूस होती है, CO2, और CO2 माचिस को भुला दे, बुझा देती है। तो एक तो ये होगा, एक ये होगा, मतलब option number first and fourth होना चाहिए, क्योंकि फर्स्ट में और फोर्थ में CO2 निकलेगी। चलिए चेक करते हैं, सिक्स्थ का आंसर नंबर मुझे वन लग रहा है, है ना, फर्स्ट एंड फोर्थ। तो देखिए सिक्स्थ का करेक्ट आंसर है option number one. Vinegar acetic acid react with the metal carbonate Na2C3 metal hydrogen carbonate to produce the carbon dioxide gas which is extinguish the burning matchstick. चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। Question number seven, which of the following compound has a triple bond. तो ट्रिपल बॉन्ड किसमें होता है, एल्काइन में होता है। ओके, तो सारे तीन कार्बन वाले हैं, तो तीन कार्बन की एल्काइन क्या होगी, C N H two N minus two C three H four. तो करेक्ट आंसर इसका कितना होगा, ऑप्शन नंबर टू होगा, सेवेंथ का ऑप्शन नंबर टू। ओके ओके, तो आप एन इक्वल टू थ्री के लिए जो एल्काइन बनेगी वो इस तरीके से बनेगी, तो option number two is the correct option, C N H two N minus two. और इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से बन जाएगा, बना सकते हैं आप लोग खुद भी। ओके डन। चलिए ये रिएक्शन थोड़ा सा मैंने आपको सोल्यूशन दिखाया नहीं था, क्वेश्चन नंबर टू का जो सोल्यूशन था वो इस तरीके का है, देख लीजिए। ओके, ये रिएक्शन हुआ करती है। ओके डन डन डन। चलिए आगे चलते हैं, आगे क्वेश्चन नंबर एट पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर एट पे ये देखिए, the image shows the bread mould on bread, how this fungi obtain. तो कह रहा है कि ये जो फंगी होती है ये किस प्रकार से ऑब्टेन होती है। आपके चार ऑप्शंस दिए गए हैं। ओके पढ़ लीजिए इसके option. Question number nine eight की बात हो रही है। यस यस, तो इसको स्पॉन्जिया बोलते हैं, ये जो फंगी फॉर्म होती है इसको स्पॉन्जिया बोलते हैं, मॉइस्ट बेड है ये। तो इसका करेक्ट आंसर है थ्री। ओके एट्थ का करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर थ्री है। Bread mould shows saprotrophic mode of nutrition by which it break down nutrients of bread and uh, bread and then absorb them. So bio की ज़्यादा नॉलेज मुझे नहीं है, आप लोग इसको समझो अपने से। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 9। In the diagram find out C. तो भाई आपको बताना है, ब्लड के पार्ट लिखे हुए हैं, ब्लड के पार्ट में आपको बताना है कि जो सी वाला पार्ट है, सबसे नीचे वाला जो पार्ट है वो क्या होगा। तो आंसर क्या है, जो नीचे वाला पार्ट है वो आरबीसी है, रेड ब्लड कॉर्पुसल्स जो होते हैं वो सबसे नीचे आते हैं। ओके, मतलब इनकी डेंसिटी जो होगी सबसे ज़्यादा होगी, सी वाले पार्ट की डेंसिटी ज़्यादा होगी। चलिए क्वेश्चन नंबर 3 है, आइडेंटिफाई द पार्ट नंबर 3। तो आपको पार्ट नंबर 3 बताना है कि पार्ट नंबर 3 क्या है। ओके, क्वेश्चन नंबर 10 का आपको पार्ट नंबर 3 बताना है कि ये पार्ट नंबर 3 क्या है। ओके, तो इसको क्या बोलते हैं इस पार्ट नंबर 3 को, इसको बोलते हैं एंडोमेट्रियम, इसको बोलते हैं एंडोमेट्रियम, ठीक है ना। ये एंडोमेट्रियम आई थिंक इसको, अ, ओवरी से बोलते हैं शायद, है ना, इसको ओवरी बोलते हैं। और ये जो ट्यूब यहाँ से निकल रही है इसको फेलोपियन ट्यूब बोलते हैं, ठीक है ना। और भी कुछ काफ़ी होता है बट आई इसके बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं। क्वेश्चन नंबर 11 की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 देखिए, Uh, which of the f-, following trait chosen by Mendel was a recessive, uh, trait in garden pea? बताइए क्वेश्चन नंबर 11। तो इसका करेक्ट आंसर है गार्डन सीड, 4 ऑप्शन। चलिए क्वेश्चन नंबर 12 देखिए, in a food chain comprising a snake, grass, frog, insect, the secondary consumer, आपको बताना है सेकेंडरी कंज्यूमर क्या होगा। ओके, कौन कौन है देखिए, स्नेक है, ग्रास है, फ्रॉग है, इंसेक्ट है, है ना। तो सेकेंडरी कंज्यूमर कौन होगा यहाँ पे? क्वेश्चन नंबर 12 का आंसर दीजिए। तो इसका करेक्ट आंसर है फ्रॉग, करेक्ट आंसर है frog. Frog is the secondary consumer at it feeds insect which, as it feed on insect which is primary consumer, ठीक है ना। तो ये उस इंसेक्ट पर रहता है जिसे प्राइमरी कंज्यूमर खाएगा। जैसे मान के चलो आप सबसे पहले क्या है, ग्रास है, ग्रास को कौन खाएगा, ग्रास होपर खाएगा, और ग्रास होपर को कौन खाएगा अपने पास यहाँ पे फ्रॉग खाएगा। ओके, फ्रॉग, तो ये कहलाएगा प्राइमरी कंज्यूमर और ये कहलाएगा सेकेंडरी कंज्यूमर, ठीक है। चलिए, which of the following represent voltage, आपको बताना है कि वोल्टेज किसको कैसे रिप्रेजेंट करेगा। तो वोल्टेज क्या होता है, V इक्वल टू होता है W by Q, V equal to होता है कितना, W by Q, and, uh, W upon Q कितना होता है, I into T, Q होता है I into T. तो W किसमें नापेंगे, वर्क डन अपॉन एम्पियर यानी कि करंट और टाइम। तो work done upon current into time. तो क्वेश्चन नंबर 13 का ऑप्शन नंबर ए होगा ए, क्योंकि V इक्वल टू होता है W by Q और W अपॉन Q कितना होता है, I into T. यस, चलिए क्वेश्चन नंबर 14 चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 कह रहा है सेल रजिस्टर की an ammeter arrange in the shown the current recorded in the ammeter will be. चलिए बताना है कि आपको कि करंट किसमें मैक्सिमम होगी। ओके, अरे भाई कोई फर्क नहीं पड़ता है, एमीटर को आप कहीं भी लगाएँ, बैटरी को कहीं भी लगाएँ, करंट सभी केस में सेम होगी, मतलब इक्वल करंट आपको मिलेगी। तो करेक्ट ऑप्शन इसका कितना होगा, 4, in the same in all the cases. Okay, the same in all the cases.
चलिए क्वेश्चन नंबर 15 पे आइए। Question number 15, which of the following can make parallel beam of light when light from a point source is incident? Convex mirror as well as convex lens. तो कह रहा है कि बताइए किसमें आपको plane beam of parallel light आप मिल सकती है। Okay, convex mirror as well as convex lens. तो सही बात है भाई, कॉन्वेक्स मिरर में और कॉन्वेक्स लेंस में आपके पास में प्लेन मिरर, बिल्कुल प्लेन लाइट आप इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है ना। जैसे यहाँ देखिए फोकस से जाएगी लाइट तो ये प्लेन हो जाएगी, और अगर आप कॉन्वेक्स की बात करें तो अगर आप फोकस से बीम डाल देंगे तो ये जो है पैरेलल हो जाएगी, ठीक है ना। Convex mirror as well as convex lens. दूसरा है convex mirror as well as concave lens. भाई कॉनकेव लेंस है, गलत हो गया। अगला है two plane mirror at 90 degree to each other, ये भी बिल्कुल नहीं है 90 डिग्री पे। Concave mirror as well as convex lens, तो कॉनकेव लेंस भी नहीं होगा। तो करेक्ट आंसर इसका क्या है, ए है, 15 का जो ए है, ठीक है ना। देख लेते हैं इसका आंसर 15 का क्या कह रहा है। यस, ये देखिए क्या लिखा है, option number 1 is correct when a point source of light is placed at a focus. मतलब पॉइंट सोर्स है, अगर फोकस पे है तो अगर इससे लाइट जो आएगी वो पैरेलल हो जाएगी। Of a concave mirror for a convex con concave mirror और convex lens, the light ray emerged as parallel beam after reflection और refraction through the mirror और लेंस। मतलब दोनों के कंटेक्स्ट में बात की दी गई है, मिरर के लिए भी बोल दी गई है और लेंस के लिए भी बोल दी गई है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16 डिस्कस करते हैं। Question number 16, an optical device has been given to a student. He determined its focal length by focusing the image of the sun on a screen placed 24. भाई साहब मतलब ये पक्के से क्या लग रहा है, इमेज कॉन्वेक्स लेंस लग रहा है और ये इमेज को फोकस कर रहा है कितने पे, 24 पे। मतलब इसका जो फोकस है वो कितना है, 24 है। On the same side of the sun. But wait wait wait, on the same side of the sun मतलब ये मिरर हो गया पक्के से, क्योंकि सेम साइड अगर फोकस हो रहा है तो ये मिरर हो जाएगा। ओके, फिर ये लेंस नहीं हो सकता है। From the same side of the sun, ठीक है, screen place 24 centimetre of the device on the same side of the sun, state the correct statement. तो आपको बताना है कि ये करेक्ट क्या है। तो देखो यहाँ पर आपके पास में ये क्या होगा, तो ये चीज़ है, पक्की बात है कि ये आपके पास में क्या है, मिरर है। ओके, कैसा मिरर है, साफ साफ दिख रहा है कि कॉनकेव मिरर है, क्योंकि लाइट आएगी और इस तरीके से फोकस हो जाएगी एक पॉइंट पे। ओके, और जिस पॉइंट पे फोकस होगी वही तो फोकस पॉइंट है। तो 24 सेंटीमीटर पे फोकस हो रही है, मतलब ये कॉनकेव मिरर है और फोकल लेंथ कितनी कितनी इसकी 24 सेंटीमीटर। तो क्वेश्चन नंबर 16 का करेक्ट आंसर 3 हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर 17, तो एसर्शन रीजन का देख लेते हैं। Question number 17, reaction between barium chloride and sodium sulphate is a double displacement and precipitation. बिल्कुल सही बात है, ये सही है स्टेटमेंट की जो दोनों के बीच में रिएक्शन होती है वो होती है डबल डिस्प्लेसमेंट भी होती है और साथ ही प्रेसिपिटेशन रिएक्शन होती है। Reason, reaction between barium chloride and sodium sulphate involve exchange of ion the reactant and the white precipitate form. बिल्कुल सही बात है, दोनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं and B is the correct explanation of A. तो इसका आंसर नंबर होगा ए। चलिए देखते हैं करेक्ट आंसर इसका।
हाँ इसके पहले मैंने 16 तो बता दिया, 17 का देखिए ऑप्शन नंबर 1 करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 18, respiration is a biochemical process opposite to the photosynthesis. हाँ तो ये भी जो है क्वेश्चन नंबर 18 का पहला पार्ट भी सही है कि बायोकेमिकल प्रोसेस है opposite to the photosynthesis, energy is release during respiration. बिल्कुल सही बात है कि ये दोनों ही स्टेटमेंट सही है। ओके, एंड यहाँ से इसमें एक्सप्लेन कर रहा है इसको कि रेस्पिरेशन जो है, रेस्पिरेशन के दौरान जो होती है एनर्जी निकलती है। So you we can say कि, अ, मतलब ये इसका एक्सप्लेनेशन है। सो आंसर होगा इसका ए सही होगा, दोनों सही है इसमें। Okay, option A. Respiration is a biochemical process opposite to photosynthesis because the energy is released during the respiration due to the oxidation of food. Uh, ठीक है, रेस्पिरेशन में ऑक्सीडेशन ऑफ फूड होता है। While in the photosynthesis sunlight energy is used for the synthesis of food. मतलब एक में एनर्जी निकलती है, फोटोसिंथेसिस में आपको एनर्जी मिलती है और रेस्पिरेशन में एनर्जी जाती है, ठीक है ना। तो इस तरीके से हाँ, अ, but because energy is release during respiration due to, एक मिनट सॉरी मैं उल्टा बोल गया कि respiration is a biochemical process opposite to the photosynthesis. देखो फोटोसिंथेसिस जो प्रोसेस है वो एंडोथर्मिक है बिकॉज उसमें एनर्जी ली जाती है, एंड जो रेस्पिरेशन प्रोसेस है वो एक्सोथर्मिक है, याद रखना। अब ये बिल्कुल करेक्ट बोल दिया मैंने, फोटोसिंथेसिस एंडोथर्मिक है बिकॉज उसमें सनलाइट की एनर्जी ली जाती है, और जो रेस्पिरेशन है ना वो एक्सोथर्मिक है बिकॉज उसमें सनलाइट की एनर्जी आपको बाहर मिलती है। चलिए क्वेश्चन नंबर 19 करते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 क्या कह रहा है, ग्लोमुरल, glomerular filtration require expenditure of energy by kidney. It occurs due to the pressure difference in glomerular capillaries and Bowman capsules, capsules. तो देखिए आपके पास क्वेश्चन नंबर 19 का आंसर मुझे आपको दिखाना पड़ेगा। इसका आंसर है 4, मतलब कि 4 वाला क्या होता है कि A is false and R is true, मतलब पहला वाला फॉल्स है और दूसरा वाला जो है ट्रू है। तो क्वेश्चन नंबर 19 का ऑप्शन कुछ इस तरीके का रेजोल्यूशन है, इसको पढ़ लीजिए, इसको आप लोग पढ़ लीजिए, ठीक है ना, ये क्या कह रहा है। चलिए क्वेश्चन नंबर 20 की तरफ चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 20 देखिए, एसर्शन कह रहा है a fuse wire is always connected in parallel with main line, if a current larger than specified values flow circuit then fuse wire will melt. भाई बिल्कुल सही बात है कि फ्यूज वायर को जो है आप पैरेलल, बट वेट बेटा यहाँ पे लिख दिया पैरेलल, तो पैरेलल में तो जुड़ता नहीं है मेन लाइन में, मतलब एसर्शन फॉल्स हो चुका है। एसर्शन क्या हो चुका है, फॉल्स हो चुका है, बट रीजन यहाँ पे ट्रू है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा 4। एसर्शन इज फॉल्स, हाँ assertion is false but reason is true, तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा, 4 जाएगा, ठीक है। तो ये थे हमारे पहले 20 क्वेश्चंस फर्स्ट, ए, लेवल के। इसके बाद स्टार्ट करते हैं second question, second, अ, सेक्शन बी स्टार्ट करते हैं इसके बाद।